नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं WANBURY LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं कंपनी के Q2 results को कि किस प्रकार से रिजल्ट्स रहे। तो सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो आपके सामने रिजल्ट है वो है कंसोलिडेटेड। आंकड़ों की बात करें तो वो दिए गए हैं लाख में। सबसे पहले हम रिजल्ट के फॉर्मेट को देख लेते हैं। सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो सितंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पे जो कॉलम है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। बात करते हैं हम टोटल इनकम की, तो सितंबर 20 क्वार्टर में इनकम थी 9,533 लाख की, जून 21 क्वार्टर में ये हुई 12,816 लाख की और सितंबर 21 क्वार्टर में ये रही 12,440 लाख की। तो सितंबर 20 क्वार्टर से सितंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखते हैं तो हमें टोटल इनकम में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि जून 21 क्वार्टर से सितंबर 21 क्वार्टर की इनकम की, तो यहाँ पर हमें कुछ कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर 20 क्वार्टर में 9,365 लाख के एक्सपेंसेस रहे, जून 21 क्वार्टर में ये बारह हजार आठ सौ संतानवे लाख के हुए और सितंबर 21 क्वार्टर में बारह हजार चार सौ बानवे लाख के एक्सपेंसेस रहे। तो सितंबर 20 क्वार्टर से सितंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि जून 21 क्वार्टर सितंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस जो है वो घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब हम कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देख लेते हैं। सितंबर 20 क्वार्टर में अगर बात करें हम profit oblique loss before tax की, तो वो थे 168 लाख के। जून 21 क्वार्टर में ये 80 लाख के लॉस में कन्वर्ट हुए और सितंबर 21 क्वार्टर में 52 लाख के लॉस रहे। तो यहाँ पर अगर हम profit oblique loss before tax में ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें कंपनी प्रॉफिट से लॉस में जाती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि जून 21 क्वार्टर से सितंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें जो लॉस है वो घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट या नेट लॉस की जो हुए हैं। तो फिफ्थ नंबर पॉइंट है profit oblique loss after tax यानी कि नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। तो सितंबर 20 क्वार्टर में 160 लाख के प्रॉफिट थे, जून 21 क्वार्टर में 86 लाख के लॉस हुए और अगर हम बात करें सितंबर 21 क्वार्टर की तो यहाँ पर अंठावन लाख के लॉस रहे। तो सितंबर 20 क्वार्टर से सितंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर में देखते हैं तो हमें कंपनी का जो परफॉर्मेंस खराब होता हुआ नजर आ रहा है, कंपनी प्रॉफिट से लॉस में जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो यहाँ पर हमें कंपनी के जो लॉस थे उसमें कुछ कमी होते हुए दिखाई दे रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। तो ओवरऑल अगर हम रिजल्ट्स को देखते हैं तो हमें कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसमें कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात यहाँ पर ईयर ऑन ईयर में तो कंपनी के परफॉर्मेंस काफी ज्यादा खराब हुआ है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर हुआ है। धन्यवाद।